दोस्तों साथियों, आज मैं आपके लिए 26 जनवरी के अहम मौके पर english speech लेकर आया हूं और इसका ट्रांसलेशन भी करूंगा, जिससे आप हिंदी में भी स्पीच दे सकेंगे और इंग्लिश में भी स्पीच दे सकेंगे। चलिए शुरू करते हैं। Good morning ladies and gentleman. एक एक वर्ड का मीनिंग आप देखिए। गुड मॉर्निंग मीन्स होता है सुप्रभात, लेडीज देवियों, एंड और जेंटलमैन सज्जनों। ट्रांसलेशन हुआ सुप्रभात देवियों और सज्जनों। वर्ड मीनिंग देखिए, फर्स्ट मीन्स पहले, ऑफ ऑल सबसे। अब उसका ट्रांसलेशन होगा सबसे पहले। I would like to wish you a very happy public day. पहले आप हर एक वर्ड का मीनिंग देखिए। I means मैं, वुड लाइक पसंद करता हूँ या करूँगा, टू विश you आपको शुभकामनाएं देना, ए एक, वेरी बहुत, हैप्पी खुश, रिपब्लिक गणतंत्र, डे दिवस। ट्रांसलेशन देखिए, मैं आपको गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं देना चाहता हूँ। It is an important day for all the Indians. अब एक एक वर्ड का मीनिंग देखिए। It means ये, is means है, एन इम्पोर्टेंट एक महत्वपूर्ण, डे मीन्स दिन, फॉर ऑल सभी के लिए, द इंडियंस भारतीयों। अब ट्रांसलेशन देखिए, ये सभी भारतीयों के लिए एक महत्वपूर्ण दिन है। Today when a few fellow Indian talk about the fear of losing basic rights that the Constitution has given us. अब एक एक वर्ड का मीनिंग पहले देखिए। टुडे आज, व्हेन जब, तब, ए फ्यू फेलो कुछ साथी, इंडियंस भारतीय, टॉक बात करना, about the fear of losing खोने के डर की बात, बेसिक बुनियादी, राइट्स अधिकार, डैट व दी कॉन्स्टिट्यूशन आइन संविधान, हैज गिवन दिया गया, अस हमें। अब ट्रांसलेशन देखिए, आज जब कुछ साथी भारतीय संविधान द्वारा हमें दिए गए मूल अधिकारों को खोने के डर की बात करते हैं।
This day becomes more important. Word meaning देखिए, this means ये, डे मीन्स दिन, बिकम्स हो जाता है, मोर अधिक, इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण। ट्रांसलेशन देखिए, तो ये दिन और भी महत्वपूर्ण हो जाता है। Although we celebrate Republic Day as a national festival since our childhood. Word meaning देखिए, अल्दो वैसे तो, वी हम, सेलिब्रेट मनाते हैं, रिपब्लिक गणतंत्र, डे दिन, एज ए नेशनल फेस्टिवल राष्ट्रीय पर्व के रूप में, सिंस our childhood अपने बचपन से। अब ट्रांसलेशन देखिए, वैसे तो हम बचपन से गणतंत्र दिवस को एक राष्ट्रीय पर्व के रूप में मनाते हैं। But we understand the real importance of this day when we grow up. अब एक एक वर्ड का मीनिंग देखिए, बट लेकिन, वी हम, अंडरस्टैंड समझते हैं, रियल वास्तविक, इम्पोर्टेंस महत्व, ऑफ this day इस दिन का, व्हेन जब, वी हम, ग्रो अप बड़े होते हैं। अब ट्रांसलेशन देखिए, लेकिन बड़े होने पर हमें इस दिन का वास्तविक महत्व समझ में आता है। Ganatantra Diwas is celebrated on 26 January every year. अब हर एक वर्ड का मीनिंग देखिए, गणतंत्र दिवस रिपब्लिक डे जिसे अंग्रेजी में कहते हैं, ये डायरेक्टली उसी वर्ड को बोल दिए। इस है सेलिब्रेटेड मनाया जाता है, ऑन ट्वेंटी सिक्स छब्बीस जनवरी, ये जनवरी ही का महीना है, एवरी ईयर हर साल हर वर्ष। अब ट्रांसलेशन देखिए, गणतंत्र दिवस हर साल 26 जनवरी को मनाया जाता है। On this day in the year 1950। Her word का मीनिंग देखिए, ऑन this day इस दिन, इन दी ईयर 1950, 1950 के वर्ष में। अब ट्रांसलेशन देखिए, उस दिन वर्ष 1950 में the constitution of India came into effect. अब हर वर्ड का मीनिंग देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन संविधान, ऑफ का के की, India Bharat, came into effect एक मुहावरा है यानी लागू हुआ था।
अब ट्रांसलेशन देखिए, भारत का संविधान लागू हुआ था। Our constitution gives us various rights and responsibilities too. अब हर वर्ड का मीनिंग देखिए। आवर हमारा, हमारे, कॉन्स्टिट्यूशन संविधान, गिव्स अस हमें देता है, वेरियस कई तरह का, राइट्स अधिकार, एंड और, रेस्पॉन्सिबिलिटीज जिम्मेदारियां, टू भी। अब ट्रांसलेशन देखिए, हमारा संविधान हमें कई तरह के अधिकार और जिम्मेदारियां भी देता है। We live in a democratic country where people enjoy their fundamental rights. अब हर एक वर्ड का मीनिंग देखिए। We means हम, हमारे, लिव रहते हैं, इन ए डेमोक्रेटिक एक लोकतांत्रिक, कंट्री देश, वेयर जहाँ, पीपल लोग, एंजॉय आनंद लेते हैं, मज़ा लेते हैं, दियर अपना, फंडामेंटल मौलिक, राइट्स अधिकार। ट्रांसलेशन देखिए, हम एक लोकतांत्रिक देश में रहते हैं जहां लोग अपने मौलिक अधिकारों का आनंद लेते हैं। इन सोसाइटी, इन मीन्स मैं, सोसाइटी समाज, समाज में। We have different caste. Word meaning देखिए, we means हम, हम लोग, हैव रखते हैं, रख, डिफरेंट विभिन्न, कास्ट जाति। ट्रांसलेशन देखिए, हमारी अलग अलग जाति, रिलीजन धर्म, और many other things that separate us but on a broader picture. अब हर एक वर्ड का मीनिंग देखिए। और मीन्स या, मैनी कई, अदर दूसरी, थिंग्स चीज़ें, डेट सेपरेट वो अलग करती है, अस हमें, बट लेकिन, ऑन ए ब्रॉडर एक व्यापक पर, पिक्चर तस्वीर, या कई अन्य चीज़ें जो हमें अलग करती हैं लेकिन एक व्यापक तस्वीर पर। We all are Indian. हर एक वर्ड का मीनिंग देखिए। वी हम, ऑल सब या सभी, आर हैं, इंडियंस भारतीय।
ट्रांसलेशन देखिए, हम सभी भारतीय हैं। India is a land that is a great example of unity in diversity. अब हर एक वर्ड का मीनिंग देखिए। इंडिया भारत, इज है, ए लैंड एक ज़मीन या भूमि, that is a great, हर एक वर्ड का मीनिंग देखिए। इंडिया भारत, इज है, ए लैंड एक भूमि, that is जो है, ए ग्रेट एक बड़ा, एग्जाम्पल उदाहरण, ऑफ काके की, यूनिटी इन डिवर्सिटी एक फ्रेश और मुहावरा है जिसका मीनिंग होता है विविधता में एकता। अब ट्रांसलेशन देखिए, भारत एक ऐसी भूमि है जो विविधता में एकता का बड़ा उदाहरण है। The beauty of our country is we have a different language and we also have conflicts and differences, but on national festival. अब हर एक वर्ड का मीनिंग देखिए। ब्यूटी खूबसूरती, ऑफ काके की, आवर कंट्री हमारे देश की, इज है। ट्रांसलेशन देखिए, हमारे देश की खूबसूरती ये है। वी हैव हम रखते हैं, ए डिफरेंट अलग अलग, लैंग्वेज भाषा जबान, एंड और, वी हम, हम लोग, अल्सो भी, हैव रखते हैं, कन्फ्लिक्ट संघर्ष। वी हैव हम लोग रखते हैं, ये डिफरेंट लैंग्वेज अलग अलग भाषा, एंड और, वी अल्सो हैव हम लोग भी रखते हैं, कन्फ्लिक्ट्स संघर्ष, एंड और डिफरेंसेस मतभेद, बट लेकिन, ऑन नेशनल राष्ट्रीय, फेस्टिवल त्यौहार। ट्रांसलेशन देखिए कि हमारे भाषा अलग-अलग है और हमारे बीच संघर्ष और मतभेद भी हैं, बट ऑन नेशनल फेस्टिवल राष्ट्रीय त्यौहार पर, लेकिन, लेकिन राष्ट्रीय त्योहारों पर we all stand as a united force.
वर्ड मीनिंग देखिए, वी हम लोग, ऑल सभी, स्टैंड खड़े होते हैं, एज ए यूनाइटेड फोर्स एक एकता की ताकत के जैसे। ट्रांसलेशन ये होगा, हम सभी एक साथ खड़े होते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर भी करना और पूरे वीडियो को वॉच करना।